तो वैसे यहाँ पर यह रहा दोस्तों मेरे पास OnePlus Nord CE 2 Lite 5G smartphone और यहाँ पर यह रहा 64 मेगापिक्सल्स का ट्रिपल रियर कैमरा। आपको मैं इसी स्मार्टफोन के इसी वीडियो में कुछ कैमरा की सेटिंग्स बताऊंगा दोस्तों, बेहतरीन सेटिंग्स बताऊंगा बेहतरीन शॉट्स के लिए, तो आप देखना एंड तक। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम कैमरा ऐप ओपन करते हैं, एक एक फीचर आपको मैं एक्सप्लेन करके बताऊंगा, ये फीचर क्या काम करता है और ये फीचर क्या काम करता है बोलकर। तो चलिए कैमरा ओपन करते ही हमको यहाँ पर सबसे पहले मिलता है यहाँ पर नाइट मोड। ये नाइट मोड क्या होता है दोस्तों, रात में आपको फोटोज लेना है तो आपको आना होगा इस नाइट मोड में। इस नाइट मोड में आप आकर रात में फोटोज ले सकते हैं। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके कुछ फिल्टर्स लगा सकते हैं, जो फिल्टर आपको अच्छा लगे वो फिल्टर लगाकर आप यहाँ पर नाइट मोड में शॉट्स ले सकते हैं दोस्तों। उसके अलावा आप यहाँ पर जूम करना चाहे नाइट मोड में तो आप यहाँ पर कर सकते हैं सिक्स एक्स तक जूम। और चलिए, और जो फोटो आप क्लिक करना है उसका साइज कैसा आना चाहिए, आप यहाँ पर इस पर क्लिक करके फोटो का साइज भी आप यहाँ पर सेट करके रख सकते हैं, जो अपनी, जो आपको साइज चाहिए अपनी मर्जी के हिसाब से। उसके बाद आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर मिलता है दोस्तों आपको टाइमर तीन सेकंड्स और दस सेकंड्स का टाइमर। आप यहाँ पर तीन सेकंड्स करेंगे तो आप इस तरह से क्लिक कर, फोटो क्लिक करते वक्त में तीन सेकंड्स का टाइम आएगा, तीन सेकंड्स के बाद में फोटो क्लिक हो जाएगा दोस्तों। ये कब काम आएगा, आप ग्रुप के साथ फोटोज़ ले रहे हैं या आप अकेले हैं, फोटो लेने वाला कोई भी नहीं है, तो इस तरह से दस सेकंड्स का टाइम लगाकर इस पर क्लिक करके आप फ़ोन को रखकर खड़े हो सकते हैं अपने प्लेस पर, फोटो क्लिक हो जाता है दस सेकंड्स में, ये आप यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करना हो तो आना होगा नेक्स्ट वीडियो मोड आपको मिलता है। आप वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त में आप यहाँ पर मैक्सिमम जूम कर सकते हैं सिक्स एक्स तक और ज़्यादा नहीं कर सकते, वाइड एंगल भी इसमें आपको नहीं मिलता है। और आप इस पर क्लिक करके seven twenty P thousand eighty P video recording कर सकते हैं। फोर के होना चाहिए था लेकिन फोर के तो इसमें आपको नहीं मिलता है। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर रीटच मतलब अपने फेस को ब्यूटी कर सकते हैं। रीटच का मतलब ये होता है अपने फेस को आप ब्यूटी कर सकते हैं। वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं करते वक्त में आपके फेस पर पिंपल्स हैं या कुछ भी दाग वगैरह दाग धब्बे हैं तो सब कुछ क्लीन हो जाएंगे। ज़्यादा खूबसूरत दिखना चाहिए आपका फेस तो यहाँ पर इसको ज़्यादा कर सकते हैं, कम दिखना चाहिए तो कम कर सकते हैं दोस्तों, अपनी मर्जी के हिसाब से आप यहाँ पर इसके फेस को ब्यूटी को कर लेना। उसके अलावा आप इसी पर क्लिक करके यहाँ पर आपको ठीक बाजू में दिखता होगा फिल्टर्स, आप फिल्टर्स भी लगा सकते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते में, जो फिल्टर आपको अच्छा लगे वो फिल्टर लगाकर आप यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर ये स्काई ब्लू मिलता है और यहाँ पर ये आ, जो अच्छा लगे लगा लेना दोस्तों फिल्टर। ये तो हो गया फिल्टर का काम और ये तो होगा फेस ब्यूटी का काम, ये होगा। उसके बाद आप इस पर क्लिक करके एक बार क्लिक करेंगे तो वीडियो रिकॉर्डिंग करने से पहले ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाते हैं, वापस से क्लिक करेंगे तो ऑफ हो जाता है। तो ये रहा वीडियो मोड। आपको नेक्स्ट आना होगा अभी यहाँ पर फोटो मोड में। ये दोस्तों नॉर्मल मोड, फोटो मोड, आपको फोटोज क्लिक करना है नॉर्मल कभी भी तो आपको आना होगा इस मोड में कभी भी, तो यहाँ से आप फोटोज ले सकते हैं कभी भी। तो चलिए इसके अलावा आप यहाँ पर जूम कर सकते हैं सिक्स एक्स तक और चलिए और वाइड एंगल भी आपको यहाँ पर इसमें नहीं मिलता है कभी भी। और आप इस पर क्लिक करके अपने फेस को ब्यूटी भी कर सकते हैं कभी भी। और उसके अलावा अपने इस पर आप क्लिक करके अपने फेस को फिल्टर के साथ में मतलब फिल्टर्स लगा सकते हैं कभी भी, तो आप ये फिल्टर्स लगाकर शॉट्स ले सकते हैं कभी भी। इसके अलावा आप थ्री डॉट पर क्लिक करके यहाँ पर टाइमर भी लगा सकते हैं दोस्तों कभी भी। इसके अलावा अपने जो फोटो क्लिक करें यहाँ से अपने फ़ोटो को साइज भी सेट कर सकते हैं कभी भी। इसके अलावा यहाँ पर आपको मिलता है सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल्स का एक लेंस जो पीछे है ना, वो लेंस से आप यहाँ पर फोटोज़ ले सकते हैं इस मोड को ऑन करके कभी भी। इसके अलावा आप एआई को ऑन कर सकते हैं कभी भी बेहतरीन शॉट्स के लिए। इसके अलावा यहाँ पर आप एचडीआर को भी ऑन कर सकते हैं बेहतरीन शॉट्स के लिए कभी भी। इसके अलावा आप यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर फ्लैश लाइट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे तो फ्लैश लाइट ऑन रहेगी कभी भी, मतलब हमेशा। और जब तक आप ऑन नहीं करेंगे ऑफ नहीं होगा, मतलब कैमरा जैसे ऑफ करते हैं ऑफ हो जाएगा। और इसके बाद ए पर सेट करेंगे तो जब भी आप फोटोज़ लेंगे रात में तो उसी वक्त में फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। इसके अलावा आप इस पर सेट करेंगे तो जब भी आप फोटो लेते हैं रात हो दिन हो फ्लैश लाइट उसी वक्त ऑन हो जाती है। इसके अलावा यहाँ पर ऑफ करेंगे, इस पर क्लिक करके ऑफ कर सकते हैं, जब तक आप ऑन नहीं करते ऑन नहीं होगा। दोस्तों ये रहा फोटो मोड। और आप इस पर क्लिक करके ये तो बता दिया फेस को ब्यूटी कर सकते हैं और फिल्टर लगा, लगा सकते हैं। इसके अलावा आ सकते हैं हम यहाँ पर नेक्स्ट पोर्ट्रेट मोड में। पोर्ट्रेट मोड में आने के बाद ये क्या है, जैसे आपने देखा होगा बैकग्राउंड ब्लर, बैकग्राउंड को ब्लर करके आप यहाँ पर फोटोस ले सकते हैं दोस्तों इस मोड में आकर। और आप इस पर क्लिक करके अपने फेस को ब्यूटी कर सकते हैं, यहाँ से ज़्यादा करना चाहिए ज़्यादा कर सकते हैं, कम करना चाहिए कम कर सकते हैं। और फिल्टर्स पर क्लिक करके पोर्ट्रेट मोड में भी आप फिल्टर्स लगाकर फोटोस ले सकते हैं पोर्ट्रेट मोड के। और आप यहाँ पर कभी भी जूम नहीं कर सकते इस पोर्ट्रेट मोड में। और आप इस पर क्लिक करके अपने जो पीछे बैकग्राउंड ब्लर हो रहा है वो बैकग्राउंड को ज़्यादा करना चाहे, ब्लर ज़्यादा करना चाहे तो ज़्यादा कर सकते हैं। कभी भी आप अपर्चर को कम करेंगे तो ब्लर ज़्यादा होगा और अपर्चर को आप ज़्यादा करेंगे तो ब्लर कम होगा दोस्तों, ये कर सकते हैं। और टाइमर भी आप यहाँ पर रख सकते हैं तीन सेकंड्स का और दस सेकंड्स का कभी भी। उसके अलावा आते हैं यहाँ पर नेक्स्ट मोर में, मोर में आ सकते हैं कभी भी। उसके बाद यहाँ पर प्रो मोड में आ सकते हैं आप कभी भी। प्रो मोड क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा डीएसएलआर कैमरा, वो डीएसएलआर कैमरा के सारे सेटिंग्स आप करके इस मोड में फोटोज़ ले सकते हैं दोस्तों। आईएसओ है और शटर स्पीड है और ईवी है और वाइट बैलेंस है, ये सारे सेटिंग्स कर सकते हैं। और चलिए यहाँ पर आप ऐसी जगह पर यहाँ पर लाइटिंग बहुत ज़्यादा है तो आप इसको आ, कम कर सकते हैं, अच्छे से एडजस्ट हो जाता है। और आप ऐसी जगह पर वहाँ पर लाइटिंग बहुत आ, कम है तो यहाँ से इसको ज़्यादा कर सकते हैं तो अच्छे से वो एडजस्ट हो जाता है दोस्तों। ये आप शॉर्ट्स ले सकते हैं कभी भी प्रो मोड में आकर, इसी मोड में आकर। उसके बाद वापस इसी मोड में आएंगे हम। आने के बाद आप यहाँ पर पियानो का एक मोड मिलता है, कभी भी पियानो में आएंगे तो ये इसका फुल नेम होता है पैनोरमा। ये क्या है, अब मान लो बहुत ही बड़ा प्लेस है, पूरे प्लेस को आप एक ही फोटो में लेना चाहते हैं कभी भी, तो आपको आना होगा इस पियानो में, पियानो मोड में। कभी भी आने के बाद आप इस तरह से क्लिक करके आपको धीरे धीरे इस तरह से प्लेस बताना है, तो क्या होगा, एक ही फोटो में आ जाएगा पूरा प्लेस। वापस से आएंगे दोस्तों मोड में और आपके यहाँ पर मिलता है मैक्रो। ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। जैसे आप नॉर्मल मोड में रहकर कोई भी चीज़ के सामने लेकर जाएंगे कैमरा को तो वो ब्लर दिखता है, डिटेल में नहीं दिखेगा। आपको कोई भी चीज़ को डिटेल्स में देखना है तो आपको आना होगा कभी भी इस मैक्रो मोड में।
आकर आप कोई भी चीज़ के सामने लेकर जाएंगे कैमरा को तो ब्लर नहीं दिखेगा, डिटेल में दिखेगा। इस तरह से आप कोई भी चीज़ को डिटेल्स में देखना चाहे कभी भी तो आप आ सकते हैं कभी भी इस माइक्रो मोड में। और उसके अलावा यहाँ पर आप इस पर क्लिक करके माइक्रो मोड में भी फोटोज़ लेते वक्त में यहाँ पर कभी भी फिल्टर्स लगा सकते हैं। बहुत सारे फिल्टर्स आपको यहाँ पर मिलते हैं, ये यूज़ कर सकते हैं। फ्लैश लाइट को यूज़ कर सकते हैं, एक बार क्लिक करेंगे तो ऑन हो जाएगी फ्लैश लाइट, वापस से क्लिक करेंगे तो ऑफ हो जाएगी। और टाइमर भी आपको यहाँ पर मिलता है कभी भी। वापस से आते हैं दोस्तों और मोर में और देखते हैं और क्या फीचर हमको यहाँ पर मिलते हैं। आपको स्लोमो की वीडियो रिकॉर्डिंग करना हो तो आपको यहाँ पर मिलता है स्लोमो का मोड कभी भी, तो यहाँ से आप स्लोमो की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। एक्स्ट्रा ऐप वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं। और वापस से मोड में आने के बाद आपके यहाँ पर और डुअल व्यू वीडियो मिलता है, मतलब फ्रंट और रियर दोनों कैमरा से एक साथ फोटोज ले सकते हैं आप। ये तो खास नहीं, आप फिर भी यूज़ करना चाहिए कर सकते हैं। अब आएंगे हम यहाँ पर फोटो मोड में आकर यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करके सेटिंग्स में हम आएंगे। सेटिंग्स में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है, थोड़ा ब्राइटनेस कम कर लेता हूँ ताकि आपको फॉन्ट्स अच्छे से दिखे। तो अभी ठीक है क्या, अभी दिख रहा है, ठीक है। तो चलिए उसके बाद आपके यहाँ पर सबसे पहले मिलता है वाटर मार्क, इस, आ, इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पर ऐड वाटर मार्क टू, यहाँ पर फोटो साइज, वीडियो साइज और फोटोज एंड वीडियोस दोनों है। आप यहाँ पर फोटोज़ क्लिक करेंगे, जो भी इसमें वाटर मार्क दिखाना चाहिए या वीडियोस के लिए आना चाहिए वाटर मार्क ये रख सकते हैं, या फोटोज़ और वीडियोस दोनों के लिए आना चाहिए ये रख सकते हैं। मैं तो यहाँ पर करता हूँ फोटोज़ के लिए। फोटोज़ के लिए आपने कर लिया और यहाँ पर अपना खुद का नाम भी आप डाल सकते हैं। यहाँ पर जो भी आप नाम लिख कर डालेंगे तो जो भी फोटोज़ इस फोन में आप कभी भी लेंगे वो फोटो के ऊपर आपका नाम हमेशा बताएगा दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर शूट ऑन OnePlus ये दिखाना चाहिए नहीं फोटो के कॉर्नर में, यहाँ से इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं और लोकेशन को ऑन ऑफ कर सकते हैं कभी भी, और डेट एंड टाइम को ऑन ऑफ कर सकते हैं कभी भी। इसको आप ऑन करेंगे डेट एंड टाइम को तो जिस डेट पर और जिस टाइम पर आपने फोटो क्लिक किया है वो फोटो के कॉर्नर में ना दोस्तों वो टाइमिंग और डेट बताएगा दोस्तों। एक स्टेप बैक आते हैं कभी भी, आपके यहाँ पर मिलता है ग्रिड एंड गाइड्स कभी भी, और यहाँ पर आप ग्रिड करेंगे तो आप कैमरा ऐप ओपन करेंगे कभी भी तो वो हैशटैग की तरह लेंस दिखेंगे आपको, वो लेंस को देखकर आप पता कर सकते हैं आ, आपने फ़ोन को आपने कितना सीधा पकड़ा है बोलकर। तो चलिए उसके बाद आप जब भी फोटो लेते हैं, कभी भी फोटोस आप लेते हैं तो साउंड आना चाहिए, नहीं आना चाहिए तो शूटर साउंड को ऑन कर सकते हैं, नहीं तो ऑफ कर सकते हैं। ऑन करना चाहिए ऑन कर लेना। तो चलिए उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट मिलता है कभी भी फ्लिप सेल्फी, ये क्या है आपको मैं बताऊंगा अभी भी। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप इस एंगल से सेल्फी लेंगे तो फ्लिप होकर इस एंगल से आपने सेल्फी लिया है बोलकर ऐसे बताएगा। मैं तो इसको कभी भी ऑफ करना चाहता हूँ तो आप ऑफ करना चाहे ऑफ कर सकते हैं, नहीं तो ऑन कर सकते हैं आपकी मर्जी के हिसाब से। उसके बाद नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है और शूटिंग मेथड्स, आपको इस सेटिंग में आना है। टैप टू कैप्चर को ऑन करेंगे आप कभी भी तो आप कैमरा ऐप ओपन करके स्क्रीन पर टच करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, फोटो क्लिक हो जाता है। उसके बाद आप इसको ऑन करेंगे तो आप जब भी यहाँ पर इस तरह से हाथ बताएंगे कि फ्रंट कैमरा ओपन करके तो फोटो क्लिक हो जाएगा। बस ये फ्रंट कैमरा के लिए इतना ही होता है ये इसको ऑन कर सकते हैं। बैक आने के बाद और आप यहाँ पर इसको ऑन कर सकते हैं कभी भी। उसके बाद यहाँ पर वॉल्यूम बटन एक्शन मिलता है आपको। यहाँ पर आप कैमरा ऐप ओपन करके वॉल्यूम बटन पर क्लिक करेंगे कभी भी तो वॉल्यूम पर आपने सेट करके रखा है तो वॉल्यूम ज़्यादा होगा, और आप यहाँ पर शूटर पर सेट करके रखा है तो फोटो क्लिक हो जाएगा, और यहाँ पर आप आपने जूम पर सेट करके रखा है तो जूम होगा दोस्तों। उसके बाद आप यहाँ पर क्विक लॉन्च को ऑन करेंगे कभी भी, तो अब मान लो आप लॉक करके रखे हैं फ़ोन को, तो अब मान लो आपको कैमरा ऐप ओपन करना है कभी भी, तो वॉल्यूम माइनस बटन पर डबल क्लिक करना है आपको, फास्ट डबल क्लिक करना है तो कैमरा ओपन हो जाता है कभी भी। वापस से इसी थ्री डॉट पर क्लिक करके सेटिंग में आएंगे और ये थे कुछ सेटिंग्स इसी कैमरा के सेटिंग इसी OnePlus Nord CE 2 Lite 5G smartphone के। आपने कुछ गड़बड़ कर दिया है, फेल कर दिया है सेटिंग्स कभी भी, तो आपको क्या करना है, रिस्टोर डिफॉल्ट्स पर क्लिक करना है कभी भी जब भी आपने सेटिंग्स फेल कर दिया तो वापस से एक और बार आपको रिस्टोर डिफॉल्ट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे नया फोन लेने के बाद में जैसी सेटिंग्स थी सारे सेटिंग्स उसी तरह हो जाएंगे। तो ये सेटिंग्स आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों वीडियो इसी OnePlus Nord CE 2 Lite 5G smartphone का कैमरा के सेटिंग्स वाला वीडियो। तो आपको अच्छा लगा ये वीडियो अभी भी तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना अभी ही, तो कभी भी आप इस वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में।